Hello Friends, एक बार फिर से welcome है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज का टॉपिक है STERILIZATION। आज हम लोग STERILIZATION के बारे में जानेंगे कि STERILIZATION कितने टाइप्स का होता है। STERILIZATION के अंदर हम लोग जितनी भी चीज़ें आती हैं आज हम लोग उस चीज़ को देखने वाले हैं। चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहले हम लोग देखेंगे principle and methods of sterilization। मतलब STERILIZATION में mainly classified into two types. मतलब हम लोग STERILIZATION को एक सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ेंगे कि STERILIZATION जो हमारा है मेनली टू टाइप्स में क्लासिफाइड किया गया है। एक होता है फिजिकल मेथड और दूसरा होता है केमिकल मेथड। अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे कि फिजिकल मेथड में हमारे क्या-क्या आता है और केमिकल मेथड में हमारा क्या-क्या आता है। तो पहला हमारा है फिजिकल मेथड। तो फिजिकल मेथड में जैसे आपको दिख रहा है कि फिजिकल मेथड जो होता है वो heat sterilization, heat filtration, radiation method. मतलब कि फिजिकल से ही आपको समझ में आ रहा है। फिजिकल का मतलब जो हम लोग नॉर्मली अपने हाथों से करते हैं। हीट वो भी हम लोग देख लेते हैं, हीट हम लोग उठा करके रखेंगे, फिल्ट्रेशन भी हम ही लोग करेंगे, रेडिएशन मेथड भी हम ही लोग प्रोवाइड कराते हैं। मतलब STERILIZATION का जो फिजिकल मेथड है वो तीन टाइप से है। First is heat, second is filtration and third is radiation method. आगे चलते हैं हम लोग देखेंगे हीट के बारे में। हीट भी अब हमारी डिवाइड हो गई है कितने टाइप्स में, फोर टाइप्स में। तो पहली हीट के एग्जांपल है हमारा कि हम लोग कैसे STERILIZATION करते हैं हीट में। तो पहला है ड्राई हीट, जो कि हम लोग हॉट एयर ओवन से करते हैं, और दूसरा है इंसिनरेशन, जिसको कहते हैं हम लोग भस्मीकरण, and third is moist heat. Moist heat का मतलब होता है नम्र गर्मी, भाप के द्वारा, जो कि हम लोग ऑटोक्लेव प्रेशर कुकर के द्वारा देते हैं। और लास्ट है आंशिक STERILIZATION, मतलब फ्रैक्शनल STERILIZATION, जिसको हम लोग कहते हैं आंशिक। आद मतलब एक तरीके से होता है। इसके बारे में देखेंगे कि आंशिक मतलब हम लोग थोड़ा सा प्रोवाइड कराएंगे और पूरा ऑटोमेटिकली वो स्टरलाइज हो जाएगा। तो हीट के बारे में हम लोग ने देखा कि ड्राई हीट होता है, मॉइस्ट हीट होता है, भस्मीकरण इंसिनरेशन होता है, एंड दूसरा होता है फ्रैक्शनल STERILIZATION। तो चलिए हम लोग देखते हैं ड्राई हीट के बारे में। तो हमारा आता है ड्राई हीट। ड्राई हीट में आपको बताया गया था कि ड्राई हीट होता है जो हमारा हॉट एयर ओवन के द्वारा उसको किया जाता है। तो इसमें देखते हैं in dry heat sterilization dry heat is used for sterilizing different materials. मतलब जो ड्राई होता है हमारा STERILIZATION का, वो हमें डिफरेंट मटेरियल को स्टरलाइज करने में यूज़ किया जाता है। हीटेड एयर और fire is used in this process. मतलब हीटेड एयर, गर्म वायु या फिर फायर, आग के द्वारा जो गर्म हीट प्राप्त होती है, इस प्रोसेस में यूज़ किया जाता है। The temperature is usually higher than 350 degree Fahrenheit और 180 डिग्री सेल्सियस। मतलब जिस ड्राई हीट का जो हमारा सिस्टम है इसमें यूजली हायर देन मतलब तीन सौ छप्पन डिग्री फ़ारेनहाइट या 180 डिग्री सेल्सियस के ऊपर ही हम लोग टेम्परेचर को रखते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमारा हॉट एयर ओवन है। हॉट एयर ओवन जो हमारा ड्राई हीट का एक एग्जाम्पल होता है। चलिए हम लोग प्रिंसिपल देख लेते हैं हॉट एयर ओवन का। तो हॉट एयर ओवन का प्रिंसिपल हमारा क्या कहता है, sterilizing by dry heat is accomplished by conduction. मतलब जो हमारा शुष्क ताप द्वारा विस्कम्पित चालन प्रक्रिया पूर्ण करता है। मतलब STERILIZATION ड्राई हीट है, कंडक्शन के द्वारा हमारा ड्राई हीट में चलता है। The heat is absorbed by the outside surface of the item, then passes toward the center of the item layer by layer. The entire item will be eventually reach the temperature required for sterilization to take place. इसमें देखिए आपको एकदम सरल भाषा में बताया गया है कि जो हमारा ड्राई हीट है वो एक चालन, चालन प्रक्रिया द्वारा पूरा किया जाता है और गर्म वस्तु द्वारा। हाँ, तो हम लोग इसमें देख रहे थे कि जो प्रक्रिया होती है चालन के द्वारा किया जाता है। इसमें क्या होता है, जो गर्म वस्तु की बाहरी सतह के द्वारा अवशोषित होती है। पहले क्या होता है कि गर्म जो ग-, उसकी हीट है वो वस्तु की बाहरी सतह द्वारा अवशोषित होती है और फिर वस्तु के केंद्र की ओर जाती है। मतलब वो धीरे धीरे सूखते हुए एयर जो हॉट एयर है वो फिर बाहरी सतह से अंदर इनर पार्ट की ओर केंद्र की ओर जाती है। STERILIZATION की प्रक्रिया के लिए जो भी तापमान पूरी स-, पहुंचा, मतलब एक इक्विलिब्रियम टर्म आ जाता है कि जहाँ पे आपका पूरा टेम्परेचर सामान्य हो जाता है, मतलब पूरे जो वस्तु है आपकी वो नॉर्मल होती है। देखिए किसी भी चीज़ का प्रिंसिपल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है जानना अपने लिए, कि इम्पोर्टेंट इसलिए है कि प्रिंसिपल के बिना आपका कोई भी चीज़ कंप्लीट नहीं होती। चलिए हम लोग हॉट एयर ओवन के प्रिंसिपल में और भी क्या-क्या चीज़ें देख लेते हैं। Dry heat does most of the damage by oxidizing molecules. The essential cell consists are destroyed and the organism dies. देखिए क्या होता है, जो सूखी गर्मी, ड्राई हीट का मतलब गर्म सूखी गर्मी, अणुओं को ऑक्सीकरण करके सबसे अधिक नुकसान, मतलब कि जैसे कुछ भी आपके मॉलिक्यूल्स हैं उनको ऑक्सीकरण, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब ऑक्सीकरण प्रक्रिया करके सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है, मतलब सबसे ज़्यादा किल करती है। और आवश्यक कोशिका घटक को नष्ट हो जाता है, मतलब जो ऑर्गेनिजम्स के आपके सेल्स होते हैं वो उसको पूरा ऑर्गेनिज्म को ड्राई हीट की वजह से उसको पूरा ही नष्ट कर देती है और फिर बैक्टीरिया है जो भी है उसकी किल हो जाते हैं। सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है हमारा, the temperature is maintained for almost an hour to kill the most difficult of the resistant spores. मतलब जो हमारा टेम्परेचर है ऑलमोस्ट वन आवर होना चाहिए, कम से कम वन आवर हमें रखना है जिससे कि बैक्टीरिया पूरी तरीके से किल हो जाए, मतलब बैक्टीरिया के रेजिस्टेंट स्पोर्स तक उसके किल हो जाए। तो इसके लिए हमें मिनिमम वन आवर आपको रखना ही रखना है।
The most common time temperature relationship for sterilization with hot air sterilization are, मतलब जैसे कि इसमें टेम्परेचर दिया गया है कि कितने टेम्परेचर के लिए आपको कितनी देर के लिए रखना है। तो 170 डिग्री सेल्सियस के लिए 30 मिनट के लिए, अगर 170 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है तो 30 मिनट्स के लिए आपको रखना है। अगर 160 डिग्री सेल्सियस है तो 60 मिनट के लिए रखना है। अगर 150 डिग्री सेल्सियस है तो 150 मिनट के लिए हमें उसे रखना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एडवांटेज। हम लोग हॉट एयर ओवन के एडवांटेज देखते हैं क्या-क्या होते हैं। Hot air oven use extremely high temperature over several hour to destroy micro organism and bacterial spores. मतलब जो हॉट एयर ओवन होता है वह हाई टेम्परेचर पे हमारा वर्क करता है और मतलब सेवरल आवर्स काफ़ी समय के लिए मतलब टाइम लेता है। जो हॉट एयर ओवन है हमारा टाइम टेकन है। देखिए अब इसका डिसएडवांटेज भी आप देखेंगे। और हाई टेम्परेचर भी वर्क करता है, डिस्ट्रॉय मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने के लिए ये हाई टेम्परेचर में थोड़ा हाँ, वन आवर टू आवर के लिए हमें रखना पड़ता है और बैक्टीरिया स्पोर्स को भी किल करने के लिए। ये इसका पहला एडवांटेज है। दूसरा क्या है, the ovens use conduction to item by heating the outside surface of the item which then absorb the heat and moves it towards the center of the item. मतलब हॉट एयर ओवन का सबसे बड़ा एडवांटेज ये भी है कि ये पूरे, पूरे वस्तु को कवर कर लेता है हीट बाहर से, मतलब ये कंडक्शन के थ्रू चलता है। बाहर का एरिया पहले गर्म होता है, फिर धीरे धीरे उसके पास का एरिया गर्म होते होते सेंटर पे आकर के हमारा पूरा मटेरियल, मेरा पू-, हमारा पूरा वस्तु पूरा स्टरलाइज हो जाता है। अब इसके डिसएडवांटेजेस देखेंगे हम लोग क्या-क्या होते हैं। तो इसका डिसएडवांटेज हमारा है time consuming method because of slow rate of heat penetration and microbial killing. देखिए हमने आपको बताया था कि ये टाइम टेकन होता है, तो ये सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेज है कि ये हमारा टाइम ज़्यादा लेता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने के लिए। And second thing is high temperatures are not suitable for most material. मतलब क्या होता है कि जो भी हाई टेम्परेचर होता है तो हमारे पास बहुत इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, मटेरियल्स होते हैं जो हाई टेम्परेचर को नहीं सूट करते हैं, मतलब हाई टेम्परेचर में वो पिघल जाएँगे कुछ भी। तो ये हमारा और भी एक डिसएडवांटेज है कि हर जगह सूटेबल नहीं होता है मोस्ट मटेरियल्स में। तो ये आपने देख लिया है कि हॉट एयर ओवन जो कि, अ, हम लोग ड्राई हीट का एग्जांपल है, उसमें क्या-क्या करते हैं, कैसे एडवांटेज डिसएडवांटेज पूरा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट थिंग हम लोग चलते हैं बी इंक्रीनेशन। बी इंक्रीनेशन का मतलब मैंने बताया था भस्मीकरण। भस्मीकरण से ही आपको, अ, पता चल रहा होगा कि भस्मीकरण का मतलब क्या होता है। चलिए हम लोग देखते हैं इंक्रीनेशन का मतलब। Incineration is a waste treatment process that involves the combustion of organic substances Contaminated in waste material. Incineration and other high temperature waste treatment system are described as thermal treatment. Incineration of waste material convert the waste into ash, flue gas and heat. देखिए, कुछ अच्छी सरल भाषा में आपको बता दे रहा हूँ कि जो भस्मीकरण प्रक्रिया होती है एक अपशिष्ट उपचार प्रक्रिया है जिसमें हमारा कार्बनिक पदार्थ दहन, जैसे कि आपने देखो किसी भी जानवर को जला करके उसको भस्म कर देना, तो क्या होता है, STERILIZATION की एक प्रक्रिया हो जाती है कि कहीं पे भी वो, वो जानवर मर गया है, अगर वो पूरा हमें उस सराउंड को पूरा ख़राब कर रहा है, बैक्टीरियल कर रहा है, इन्फेक्शन फैला रहा है, तो उसको हम कैसे स्टरलाइज करेंगे। उसको स्टरलाइज करने का सीधा तरीका है भस्मीकरण। भस्मीकरण में क्या करते हैं हम लोग कि उसको सीधे उठा के जला करके पूरा राख कर दिया, तो निहित कार्बन पदार्थों का दहन कर देते हैं, इसमें कार्बनिक पदार्थों का ही इसमें दहन कर दिया जाता है। देखिए, भस्मीकरण और अन्य उच्च तापमान अपशिष्ट प्राणियों को थर्मल ट्रीटमेंट कहा जाता है। ये जो प्रक्रिया है इसको हम लोग thermal treatment, incineration described as thermal treatment कहा जाता है। अपशिष्ट पदार्थों के भस्मीकरण मतलब अपशिष्ट को उसको पूरा भस्म करके फ्लू गैस, देखिए कोई चीज़ आप जला देते तो फ्लू गैस और गर्मी में बदल देता है, मतलब कि वो गैस फॉर्म में चला जाता है और हीट उसकी निकल जाती है, फ्लू गैस एंड हीट से। तो इंक्लिनेशन आप समझ गए होंगे क्या होता है। भस्मीकरण जो हमारा कन्वर्ट कर देता है, incineration waste material convert into ash, मतलब कि जो हमारा राख में कन्वर्ट हो जाता है, फ्लू गैस में कन्वर्ट हो जाता है और हीट के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। ये हमारा सबसे इम्पोर्टेंट। चलिए नेक्स्ट हम लोग इंक्लिनेशन देख लेते हैं। इंक्लिनेशन के बाद हमारा थर्ड पॉइंट आता है moist heat autoclave. Moist heat का मतलब मॉइस्ट हीट से ही आपको मालूम चल रहा होगा नम गर्मी, मतलब जिसको हम लोग भाप बोलते हैं, नम गर्मी। ये किसका एग्जांपल होता है, ऑटोक्लेव। ऑटोक्लेव आपने देखे होंगे कई कई लैबों में ऑटोक्लेव होता है स्टरलाइज का। सबसे ज़्यादा हमारा microbiology डिपार्टमेंट में ऑटोक्लेव का यूज़ होता है, और भी डिपार्टमेंट में इसका यूज़ किया जाता है। चलिए हम लोग देखते हैं मॉइस्ट हीट ऑटोक्लेव के बारे में। Water at high pressure level is used in moist heat sterilization. Water at high pressure, देखिए आपको पता चला होगा वाटर मतलब पानी एक high pressure level, high pressure में रख करके मॉइस्ट हीट STERILIZATION का हम लोग उपयोग करते हैं। Autoclave is the instrument in which this process is carried out. Autoclave ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम लोग मॉइस्ट हीट का प्रयोग किए करते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पर मॉइस्ट हीट के हमारे क्या क्या होते हैं, autoclave and then pressure cooker. देखिए ऑटोक्लेव का प्रिंसिपल सबसे इम्पोर्टेंट, ऑटोक्लेव का प्रिंसिपल हम लोग देखते हैं क्या है। फर्स्ट पॉइंट है high pressure steam sterilization autoclaving to kill all micro organism including spores. Sterilization is the best, the most widely used method of sterilization. मतलब सभी सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने के लिए हाई प्रेशर स्टीम हाई प्रेशर भी है और साथ में स्टीम भी है जो स्टरलाइज करने के लिए, मतलब स्पोर्स, स्पोर्स बैक्टीरिया के उसके ऑर्गेनिज्म के स्पोर्स को, और STERILIZATION सबसे अच्छा तरीका है स्टरलाइज करने का। मतलब कि ये जो होता है ये तरीका हमारा बैक्टीरिया के स्पोर्स तक को, माइक्रो ऑर्गेनिज्म तक को किल कर देता है। किससे? एक नष्ट करने के लिए हाई प्रेशर भी है आपका वाटर का और साथ में हाई मॉइस्ट हीट भी है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, एट 103.4 किलो पास्कल अबाउट जैसे 1.05 K G vapour pressure the temperature reached one two one, one twenty one point three degree Celsius for 15 to 20 minute. Approx vapour pressure जो हमारा होता है एक 1.05 के जी के लिए, वो टेम्परेचर कितना रीच कर देता है 121 डिग्री सेल्सियस के लिए 15 से 20 मिनट के लिए। तो ये दो ऑटोक्लेव का हमारा प्रिंसिपल हो गया। देन हम लोग देखते हैं यूजेज ऑफ ऑटोक्लेव। ऑटोक्लेव का यूज़ क्या है? Autoclave is use to sterilize culture media. सबसे इंपॉर्टेंट देखिए, मैं microbiology की बात कर रहा था, microbiology देखते हैं क्या है। Autoclave is use to sterilize culture media, instruments, dressings, intravenous equipment, applicator, solution, syringe, transfusion equipment and numerous other items that can withstand high temperature and pressure. मतलब कि ऐसे सभी इंस्ट्रूमेंट, कोई भी एक्स वाई जेड जो हाई टेम्परेचर प्रेशर को झेल सके, वो सब हम लोग ऑटोक्लेव में स्टरलाइज कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट क्या है, the laboratory technician uses it to sterilize bacteriological media and destroy pathogenic culture. सबसे इंपॉर्टेंट यूज हमारा microbiology डिपार्टमेंट में होता है ऑटोक्लेव का, किस लिए? फॉर स्टरलाइज बैक्टीरियोलॉजिकल जो मीडियाज होते हैं हमें उन्हें एंड डिस्ट्रॉय पैथोजेनिक कल्चर्स के लिए। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। देखिए हम लोग तीसरा पॉइंट था डी डीनिटलाइजेशन, फ्रैक्शनल STERILIZATION के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो deutilization is a process dating from the nineteen century for sterilization substance substances. देखिए इसमें क्या है कि जो हमारा ये STERILIZATION है हम लोग नाइनटीन सेंचुरी से यूज़ कर रहे हैं इस प्रोसेस को। Sterilization substances usually food named after inventor scientist John Tyndall that can be used to kill heat resistant endospores, although considered old fashioned it is still occasionally used. ये काफ़ी पुराना प्रोसेस है जो कि हम लोग यूज़ करते थे। जो फ्रैक्शनल STERILIZATION है, जैसे यूजली फूड वूड को स्टरलाइज करने के लिए हम लोग इसको यूज़ करते थे। इनके साइंटिस्ट हैं जॉन डैनल, देन नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है हमारा, essentially consist of heating the substances to boiling point और just a little below boiling point and holding it there for 15 minute 3 days in succession. मतलब कि जैसे कोई भी चीज़ है हम उसको स्लाइस करना है, बॉयल करके स्लाइस कर सकते हैं। नॉर्मली ये पुराना प्रोसेस है जो कि हम लोग बहुत ही कम अब यूज़ करते हैं इस प्रोसेस को। चलिए हम लोग देखते हैं अगला है फिल्ट्रेशन। हमने आपसे बात करी थी वहाँ पे कि हमारे फिजिकल मेथड होता है और केमिकल मेथड, दो तरीके STERILIZATION को डिवाइड किया गया। अब हम लोगों ने हीट में देख लिया हुआ था कि जो फिल्ट्रेशन मतलब हीट प्रोसेस था, तो हीट में हमारा क्या क्या था, ड्राई हीट था, भस्मीकरण था, मॉइस्ट हीट था, ये हमारा कंप्लीट हो गया। तो फिजिकल मेथड में दूसरा आता है फिल्ट्रेशन। हम लोग अब फिल्ट्रेशन के बारे में देखेंगे कि फिल्ट्रेशन कितने टाइप्स के होते हैं। तो फिल्ट्रेशन के बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर आप पढ़ेंगे कि नेक्स्ट लेक्चर में आपको अभी ये दो आगे डालूँगा। तो हम लोग STERILIZATION का जो फिजिकल मेथड का दूसरा पार्ट है फिल्ट्रेशन, उसके बारे में पढ़ेंगे। Thank you for watching.